कि अब आप में आवाधियर वेल्कम तो मैं यूट्यूब चैनल यूनिक इंजिनिरिंग टिप्स सो हमारा जो जेके SSBJ EC1 2021 का crash course जो हमने start किया था वो हमारा complete हो चुका है कल जो मैंने अप्लोड किया था fluid mechanics का that was the last lecture of fluid mechanics तो जैसे कि आपको बताए कि हर subject के complete होने पर मैं आपको 30% syllabus जो है उसका provide करता हूँ जिसमें हम important points और important topics जो examination point of view से important हो उनके बारे में हम discuss करते है so जो fluid mechanics का 30% syllabus है उसके लिए अभी मैं data prepare कर रहा हूँ it will take some time उससे पहले मैंने सुचा कि हम यह discuss कर लेते हैं कि हमारा पास जो remaining time है अब हमें इसमें क्या क्या strategies apply करनी चाहे exam को prepare करने के लिए so in this video we are going to discuss about GKSB JECL preparation strategies for the month of June, July and August जो भी हमारा पास remaining time है इसमें हम कौन-कौन सी strategies apply करने वाले हैं preparation के लिए हम इसमें discuss कर लेंगे so आप में से जितने भी लोग मेरे चैनल पे नए हैं उन सब को मैं यह inform कर दूँ कि हमने GKSB JECL preparation का crash course start किया था जो फैब में हमने start किया था कल वो crash course complete हो चुका है आप मेरे चैनल के playlist section में जाएए आपको वहां पे हर कुछ मिल जाएगा जो आपको JECL preparation के according चाहे तो I am sure कि you will definitely like my videos so let's start this video strategy number first हमारा पास यहां पे है previous year's paper solutions अब देखो हमारा पास जो है syllabus सारा का सारा complete हो चुका है अब हमें paper solve करने में कोई भी issue नहीं होना चाहे क्योंकि हमने हर topic जो है as per जो JKSB JECL syllabus है वो सारे और किया हुआ है तो अब हम यह देखते हैं कि हमारी preparation जो है किस level की है हमने कितना बड़ा है उसमें से paper में कितना आया हुआ है क्योंकि अगर हम पहले paper solve करते उससे आपको कुछ नहीं बता चलना था क्योंकि आपने पहले syllabus जो है cover नहीं किया था पड़े हुए हैं हम उनको भी solve करेंगे अब जो JKSPTC के papers हैं उनमें उनको general awareness भी थी reasoning बगारा भी थी और engineering portion भी था इसमें हमें general awareness और reasoning को discuss नहीं करना क्योंकि हमें वो syllabus में ही नहीं तो जो engineering wing है उसका उसमें जो syllabus है वो maximum सेम ही है एस पर्थ सलेबसार जेकेस भी जैसीवल 2021 तो हम जितने ज्यादा papers को solve करेंगे जितने ज्यादा papers को try करेंगे उतना बैटर रहेगा हमारी preparation के लिए तो हम उनको भी solve करेंगे मैं आपको उनको भी details से solve कराऊंगा यह है हमार पा strategy number first strategy number second हमार पास यहां पर है revision अब revision करनी है या नहीं करनी है यह आप लोगों पर आप लोग यह मत समझना कि मैं यहां पर voting करवा रहा हूं कि maximum students अगर चाहेंगे तो ही मैं revision कराऊंगा अगर minimum students चाहेंगे तो मैं revision नहीं कराऊंगा मैं सबको यह बताना चाहता हूं कि अगर आप मेंसे एक aspirant भी मुझे बोलेगा कि हमें revision करनी है मैं तब भी आपको revision कराऊंगा मेरे channel पे हर student की सुनी जाएगी हर student की opinions को यहां पे consider किया जाएगा आप सबको एक चीज़ में बताना चाहता हूं कि आप इस channel को कभी भी मेरा channel मत समझना आप इस channel को अपना ही channel समझो यहां पे आपको हर doubt का हर topic का हर चीज़ का आपको solution मिल जाएगा ज़रूरी नहीं कि आप अपना doubt comment section में ही पोच सकते है इसके अलावा आप आप मुझे किसी भी social media के तुरू अपने doubts पोच सकते हैं आपको हर social media का link जो है वीडियो के description में मिल जाएगा Instagram हो गया Facebook हो गया WhatsApp हो गया Telegram हो गया आपको जिस भी social media के तुरू अपने doubts पोचने हैं मैं आपको वहाँ पे भी answers देने के लिए हर वक तायार रहता हूं तो मैं स इतना भी हमने syllabus cover किया हर subject का हमने complete syllabus cover किया ऐसा कोई topic नहीं है जो syllabus में है और हमने cover न किया हो लेकिन फिर भी अगर आपको किसी भी topic में किसी भी subject के topic में doubt है आप उस doubt को comment section में या किसी भी social media के तुरू मुझे पोच सकते हो मैं definitely आपके उस doubt पे video upload करूँगा और मैं अपना best देने की कोशिश करूँगा आपके इस doubt को clear करने की यहाँ पर हर वो चीज होगी जो आप चाहोगी मैं सिरिफ यहाँ पर twitter हो मैं सिरिफ आपको teach करूँगा लेकिन जो teach मैं करूँगा वो सिरिफ आपकी opinions के according ही teach करूँगा तो यहाँ पर आपको freedom है कुछ भी करने की कुछ साथ में ही upload करूँगा mcqo series जो हम subject wise start करेंगे जैसे हमार पास number of subjects 10 है हर subject के हम separately mcqo series start करेंगे so next हमार पास है strategy no 5 strategy no 5 में हम क्या करेंगे कि subject wise mock test अब देखो जैसे एक subject की हमारी mcqo series खतम होगी फो उसके बाद हम क्या करेंगे final mock test में है आपको उसका conduct करूँगा so वैसे ह हर subject की mcqo series के complete होने के बाद मैं आपको उसका mock test लोगा जिससे आपको हर चीज हर डाउट clear हो जाएगा so the next and last strategy is final mock test after completing all subjects mcqo until jksb will conduct the exam जब हमरे पास subject wise mock test भी खतम हो जाएंगे जितने हमरे पास subject हैं उनके हमने सारे के सारे mock test conduct करवा ले फिर उसके बाद मैं क्या करूँगा कि पूरे syllabus में से आपको mock test लोगा जैसे simple paper जैसे बनाता है जैसे jksb paper prepare करना है पूरे syllabus में से prepare करना है तो वैसे ही मैं क्या करूँगा कि मैं आपको पूरे syllabus में से paper निकाल के दूँगा मैं आपको पूरे syllabus में से important important points निकाल के दूँगा उनको as a paper हम consider करके उनको solve करने की कोशिश करेंगे जो यह मैं final mock test prepare करूँगा इसमें मैं आपको 120 questions ही दूँगा और आपको time duration भी 120 minutes ही मिलेंगे इससे आपको काफी ज्यादा help हो जाएगी actual exam में बैठने से पहले कम से कम जो है मैं आपको 2 या 3 final mock test दूँगा जिसमें क्या होगा कि हर mock test मैं आपको 120 questions मिलेंगे और आपको 120 minutes ही मिलेंगे उनको solve करने के लिए इससे आपको time management के बारे में एक idea लग जाएगा कि हमें किस question पर पहले focus देना है किस question को बाद में solve करना है हमें 120 questions को 120 minutes में कैसे solve करना है यह सारी चीज़ें आपको clear हो जाएगी जितने हम ज्यादा final mock tests conduct करेंगे उतनी आपको ज्यादा preparation हो करना है यहाँ पर आपको हर वो चीज मिलेगी जो आप चाहोगे देखो मैंने आपसे promise किया था कि मैं आपको slavers जहें complete करवा दूँगा और मैंने आपका slavers complete करवा दिया है अब मैं आपको यह जो नई strategies के बारे में यहाँ पर बता रहा हूँ है I am quite sure with the help of almighty Allah and my continuous hard work and dedication I will also complete this challenge So आप सबसे सिर्फ इतनी ही request है कि मेरी videos को ज्यादा से ज्यादा like कीजे और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ जरूर share कीजे क्योंकि जितने ज्यादा लोगों तक videos पहुंचेगी उतने ज्यादा लोग मेरी videos से benefit ले सकते है I am sure कि आपको मेरी strategies पसंद आई होग होगी अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ add करना चाहिए उसके लिए आपको freedom है उसके लिए आप अपनी opinion जो है comment section में बता सकते हैं so thank you so much and keep supporting me